नमस्कार दोस्तों, आप अपने ही Good living channel पे और चलते हैं garden में और देखते हैं कौन कौन सी ऐसी फूलों की वैरायटी है जिसको कि हम सारा साल चला भी सकते हैं और दूसरा आपके garden में हमेशा उन पौधों को लगाने से फूल बने रहेंगे। तो बिल्कुल दोस्तों, जो मेरा सबसे पहला प्लांट है पसंदीदा, वो है ये लेंटाना का प्लांट जिसको कि राईमुनिया बोलते हैं। और दोस्तों आज मैं सिर्फ आपके साथ वो प्लांट शेयर करूंगी और इन सभी प्लांट्स पे अलग-अलग टॉपिक पे सभी पे वीडियोस हैं। तो आज तो आप सिर्फ ये प्लांट देखते जाना ताकि आपको नर्सरी में जाने के बाद कोई दिक्कत ना हो। जैसे कि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि मैम नर्सरी में जाएं तो कौन-कौन से गर्मियों के पौधे लेके आएँ, तो आज हो सकेगा तो मैं दस पंद्रह वैरायटी आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो ये बहुत सुंदर प्लांट है और सबसे बड़ी बात दोस्तों, आप इसको छोटे बड़े कैसे भी गमले में लगा सकते हो। अभी कुछ ही दिन पहले बुद्धा जी में मैंने लगाई थे दो कलर के मिक्स करके, ये आपने देखे ही थे। अभी थोड़े दिन बाद ये सारा का सारा जो पोट है ना, ये सारा भर जाएगा। सेकंड प्लांट है दोस्तों एडीनियम के प्लांट। एडीनियम भी आपके सारा साल चलते हैं और हमेशा इस पे फूल आते रहते हैं। थोड़े टाइम इसका जो रेस्ट पीरियड है वो सर्दियों में होता है, अदरवाइज इस पे फ्लावरिंग होती रहती है। और बहुत बढ़िया समर का प्लांट है, रफ एंड टफ प्लांट है और फूल तो इसके बहुत सुंदर आते हैं। इसका दोस्तों प्लांट भी लगा हुआ बहुत सुंदर लगता है, क्योंकि जो इसका कॉर्टेक्स है ना नीचे से वो इतना मोटा सा हो जाता है कटाई छटाई करते करते। तो ये भी बहुत अच्छा प्लांट है समर का, इसको भी आपको जरूर लगाना चाहिए। और जैसा कि ज़्यादा पानी भी नहीं मांगता ये। और थर्ड प्लांट है दोस्तों आपका हिबिस्कस का। तो हिबिस्कस दोस्तों बहुत खूबसूरत फूलों वाले पौधे हैं, इसमें वेरीगेटेड भी आते हैं, हाइब्रिड भी आते हैं और ये देसी वैरायटी भी आती है। तो जैसे भी आपको अवेलेबल हो इसको आप ज़रूर लगाएं अपने garden में, हमेशा आपका garden फूलों से भरा रहेगा। और सारे के सारे पौधे दोस्तों ये परमानेंट प्लांट है, आपको किसी भी प्लांट को कभी भी हटाने की जरूरत नहीं है, बस आप इनकी कटाई छटाई करते रहो तो फिर ये ऐसे खूबसूरत और घने घने से बने रहेंगे। और इसकी दोस्तों जो वेरीगेटेड वैरायटी है वो भी बहुत खूबसूरत है, जैसा कि आप देख रहे हो। और इस पे तो अगर पत्ते भी ना आए तो ऐसा बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे क्रोटन को प्लांट लगा रखा हो, है ना। तो इसको भी आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। वैसे इस पे लाल रंग के फूल आते हैं, लेकिन फूलों से ज़्यादा ये पौधा ही अपने आप में बहुत खूबसूरत लगता है। तो इसको भी अभी कुछ ही दिन पहले मैंने लगा के दिखाया था आपको, वेरीगेटेड वैरायटी हिबिस्कस की। तो इसको भी अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो ज़रूर ट्राई करें और फिर आप इसकी कटिंग काट काट के अपने पास से लगाते रहें, gardening का एक्सपीरियंस लेते हुए। और नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों आपका बोगनविला की वाइन, जिसपे कि बहुत अच्छे फूल आते हैं और बहुत सारे रंगों में अवेलेबल है ये। और आप देख ही रहे हैं इस पे अब कुछ मेरे जो प्लांट है कटिंग से लगाए हुए हैं उन पे फ्लावरिंग शुरू हो गई है, तो वो मैं आपको अभी दिखा देती हूँ। तो बहुत सारे लगा रखे हैं मैंने कटिंग से ही काट काट के। कुछ पे देखो ये हल्के हल्के से फूल आने लग गए हैं, तो पता लगने लग गया है अभी कौन सा कलर का प्लांट है ये। इस पे देखो ये कितना लाइट सा शेड आया पीच कलर का।
तो ये भी मैंने कटिंग से उगाया था। मुझे भी उम्मीद रहती है कि पता नहीं कौन से कलर का मैंने प्लांट लगाया, कैसे फूल आएँगे। तो ऐसे ही आपके साथ भी होता होगा। एक ये देखो, इसमें भी फूल आने शुरू हो गए हैं। इसको भी मैंने कटिंग से उगाया था। ये थोड़ी सी पीच से है ना, लाइट सा ऑरेंज कलर है, ये अलग सा कलर है थोड़ा सा। तो ये भी दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट है। इनको तो आप बालकनीज में भी है ना कटाई छटाई करके रखो तो बहुत सुंदर लगते हैं और हमेशा इन पे फूल आते रहते हैं। और ज़्यादातर जो बेलों वाले प्लांट है ना, तो वो मैंने थोड़े से साथ साथ से रख रखे हैं ताकि एक दूसरे की ठंडक भी मिले और एक दूसरे के साथ चलें। और नेक्स्ट प्लांट है अभी कनेर के प्लांट, ये भी बहुत अच्छे प्लांट हैं। तो इस पर अभी फ्लावरिंग हो रही है, लेकिन जब ये सारे के सारे ख़त्म हो जाएँगे फिर मैं इसकी कटाई छटाई कर दूँगी। और बहुत जल्दी कटिंग से उगने वाला प्लांट है ये। इसमें भी बहुत रंगों के फूल आते हैं, हाइब्रिड, इसमें हाइब्रिड और देसी दोनों वैरायटी आती हैं। जो भी आपको नर्सरी में अवेलेबल हो तो वो ले लेना। एक ड्वार्फ वैरायटी भी नहीं आ गई है, मैं पीछे नर्सरी में गई ना तब मैंने देखा था, बहुत छोटे छोटे से कनेर के प्लांट थे, उन पे बहुत गुच्छों में फूल आए हुए थे। तो वो भी अगर आपको मिलती है तो वो ज़रूर ट्राई करना। तो बस ये ख़त्म होने के बाद मैं इसकी कटाई छटाई कर दूंगी और जो स्टेम्स मुझे लगाने लायक मिलेंगी तो उनको मैं ग्रो भी कर लूँगी। और बहुत आसानी से उग जाता है ये, अगर आप नर्सरी भी नहीं जाते तो भी इसकी कटिंग काट के ला के आप लगा सकते हो। तो ये देखिए बंच इस तरह से इसका सूख जाएगा, फिर मैं इसको नीचे से काट दूंगी। तो ये भी बहुत सुंदर प्लांट है दोस्तों गर्मियों का। और नेक्स्ट प्लांट है भी अपने सदाबहार, इसका तो नाम ही सदाबहार है, periwinkle और विनका बोल देते हैं इसको। इसमें भी आपको हाइब्रिड और देसी दोनों वैरायटी मिलेंगी। देसी तो आपके आसपास मिल ही जाएगी और इसको आप कैसे भी उगा सकते हो, सीड पॉड भी बनते हैं इसके और कटिंग के जरिए भी आप इसको उगा सकते हो। तो इसकी जो हाइब्रिड वैरायटी है उसमें बहुत रंगों के फूल आते हैं, बहुत सारी शेड आती हैं। तो वो भी अगर आप नर्सरी जा रहे हो तो ट्राई करना, ये मौसम चल रहा है उसके लगाने का भी। बस थोड़ा सा सेंसिटिव होता है ये, थोड़ी सी केयर मांगेगा, तो वो आप मेरा वीडियो देख लेना इस टॉपिक पे। नेक्स्ट है भाई मैक्सिकन पेटूनिया के प्लांट, ये भी बहुत सुंदर प्लांट है। और ये दोस्तों सारे के सारे ऐसे पौधे फटाफट से आपके गमले को कवर कर लेंगे और बहुत सारी पत्तियां निकलेंगी, जिससे कि आपको समर में बहुत रिफ्रेशिंग सा अपना गार्डन लगेगा। जितनी पत्तियां होंगी आपके गार्डन में उतना ही आपको सुंदर लगेगा अपना गार्डन और उतना ही आंखों को ठंडक देगा गर्मियों में। और इसी तरीके से इसकी ये देसी वैरायटी है, ये थोड़ी ऊपर की तरफ जाती है मैक्सिकन पेटूनिया की। तो कोई भी मिले आपको आप देख लेना और बड़ी आसानी से कटिंग से भी और जो इस पे सीड पॉड बनते हैं उनसे भी आप उगा सकते हो। और दोनों ही टॉपिक पे मैंने वीडियो बना रखा है। बस वो थोड़ा गमले के नीचे नीचे रहते हैं हाइब्रिड वाले, और ये देसी वाले ऊपर की तरफ चले जाते हैं, थोड़ी सी ऊंचाई ले लेते हैं ये। तो ये दोनों ही वैरायटी आपको ट्राई करनी चाहिए, गर्मियों में बहुत सुंदर लगते हैं इनके फूल। और जो हाइब्रिड वाले हैं वो तो गमले को भी एकदम से फटाफट से कवर कर लेते हैं, ये थोड़े ऊपर की तरफ जाते हैं। तो ये आप देख लेना अपना मिक्स एंड मैच करके। और नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों आपका गोरी चोरी का प्लांट, जिसको कि टिकोमस स्टेंस बोलते हैं। तो इसमें ये पीले रंग के गुच्छे में फूल आते हैं, बिल्कुल एकदम गुलदस्ता सा बन जाता है हर ब्रांच के ऊपर। तो ये तो बेस्ट प्लांट है समर के लिए और कटिंग से इसको उगाया जाता है। वैसे इस पर फलियां भी बनती हैं, लेकिन वो थोड़ा मैच्योर होने के बाद बनती है। अगर आप गमले में उगा रहे हो तो कटिंग के जरिए आप बड़े आराम से इसको उगा सकते हो। तो वो भी तरीका मैंने आपको बता रखा है। और ये भी दोस्तों बहुत रफ एंड टफ प्लांट है। नेक्स्ट प्लांट है आपका सुंदर रूपा का, जिसको कि जेट्रोफा बोलते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा प्लांट है, गर्मियों में बहुत सुंदर लगता है ये। और इस पे इस तरह से छोटे छोटे से फूल आते हैं। फूल तो इतने बड़े नहीं है, लेकिन ये प्लांट इतना अच्छा लगता है देखने में। और दोस्तों ये अगर फूलों वाले पौधे आपके गार्डन में हैं तो इनकी वजह से आपके गार्डन में जो पॉलिनेटर्स होते हैं, भंवरे, तितलियाँ, मधुमक्खियाँ, ये हमेशा ही आते रहते हैं। तो जब भी आप किचन गार्डनिंग भी कर रहे हो तो भी आपको ऐसे ऐसे प्लांट ज़रूर लगाने चाहिए ताकि पॉलिनेटर्स बहुत जल्दी से पॉलिनेशन के ज़रिए आपके जो सब्जियां हैं या फ्रूट वाले प्लांट हैं उनको जल्दी से मैच्योर करने में मदद करें। तो ये आपके गार्डन में रंग बिरंगे फूलों वाले पौधे होते हैं तो वैसे ही गार्डन बहुत सुंदर लगता है। और फिर ये छोटे छोटे से जीव जंतु आते हैं तो और भी अच्छा लगता है। छोटी छोटी चिड़िया आती हैं, गिलहरी आती हैं। तो ये प्लांट आपको ज़रूर ट्राई करने चाहिए मिक्स एंड मैच करके। और सभी के फूलों का रंग अलग अलग है। एक है भैया थनबर्जिया, जिसको कि नीली बोल देते हैं ये नर्सरी वाले, जैसे भी बोले आप देख लेना। तो इसके भी बिल्कुल ये समझ लो ट्रम्पेट जैसे फूल आते हैं और बहुत सुंदर लगती है बेल भी। देखो कैसे घनी घनी हो रही है और बिल्कुल सर्दियों में मैंने इसको बिल्कुल काट दिया था। अब ये सारे पत्ते इसके नए नए आए हैं। तो इसके पर्पल से कलर के फूल होते हैं, अंदर से पीले से, भोपू जैसे से। तो बिल्कुल आप इसको भी ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छे लगते हैं ये। और नेक्स्ट प्लांट है भैया आपका फोर ओ क्लॉक वाला प्लांट। इस पे शाम के वक्त फूल खिलते हैं, जैसे नाम इसका फोर ओ क्लॉक है। तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई करना, ये भी गमले को बहुत जल्दी कवर करता है। और जितने दोस्तों आपके गार्डन में पत्ते होंगे या फूल खिलेंगे उतना ही आपका गार्डन ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो ऐसा नहीं है आप एक आधी वैरायटी ट्राई करो, आपको सारी की सारी वैरायटीज़ ट्राई करनी चाहिए, चाहे वो कटिंग से उगती हो चाहे बीजों से उगती हो। ये मेरे ख्याल से खुद से ही बीज गिरे हुए हैं, जो पहले वाले पौधे थे उनसे ही ये प्लांट नए नए बने हुए हैं। आ, क्योंकि मुझे नहीं लगता मैंने कोई भी प्लांट उगाया था। तो ये सारे के सारे पहले वाले जो पौधे होंगे ना, जो सर्दियों से थोड़ा सा पहले बीज बन जाते हैं इसके, वो बिल्कुल काली मिर्च के दाने जैसे होते हैं और वो झड़ गए होंगे, उनसे देखो कितने सुंदर प्लांट बन गए हैं ये। और ये एक मल्चिंग का भी काम करते हैं आपके प्लांट्स के लिए, जो आपके बड़े पौधे लगे हुए हैं। और दूसरा शाम के वक्त दोस्तों इसमें बहुत सुंदर कलर के फूल खिलते हैं जो बिल्कुल एकदम बल्ब से लगते हैं। और नेक्स्ट प्लांट है भैया आपकी ऑरेंज ट्रम्पेट वाइन, बहुत सुंदर वाइन है ये। और गुच्छों में फूल आते हैं इसमें भी ऑरेंज कलर के बड़े बड़े से। तो जब फूल खिलेंगे मैं आपको दिखा दूँगी, लेकिन चलो आज मैं फूलों वाले प्लांट बता रही हूँ तो ये भी बहुत अच्छी वाइन है। और बहुत रंगों में आती है इसमें बेल, ऑरेंज आती है, येलो आती है, पर्पल भी आती है शायद। तो ये आप देख लेना आपके नर्सरी में कौन सी अवेलेबल है, इसको ज़रूर लगाना, बहुत अच्छी लगती है ये। और एक बार अगर आप ले आए फिर आप कटिंग के ज़रिए ऐसे जैसे नई कटिंग है ना, ये जैसे दीवार पे चढ़ रही है, रूट्स बना बना के चढ़ती है ये, तो इसकी आप कैसी भी कटिंग लगा दोगे वो भी उग जाएगी। और कटिंग लगाना भी मैंने सिखा रखा है। नेक्स्ट प्लांट है आपका चांदनी का प्लांट। चांदनी में डबल चांदनी, सिंगल चांदनी, हर तरह के प्लांट आते हैं। तो एक ड्वार्फ चांदनी होती है ना, छोटी सी हैज टाइप से में छोटे छोटे फूल आते हैं, वो भी बहुत अच्छी लगती है। तो जो भी आपको अवेलेबल हो, बिल्कुल बहुत सुंदर प्लांट है, कटिंग के ज़रिए बड़े आराम से उग जाता है। और कुछ दिन पहले मैंने आपको इसकी कटिंग्स भी दिखाई थी चलती हुई, तो ये भी आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अच्छे लगते हैं वाइट कलर के फूल भी गर्मियों में, आंखों को ठंडक देते हैं, तो ये भी आप ज़रूर ट्राई करना। और ये भी मैंने दोस्तों कटिंग से ही उगा रखा है। मेरे पास एक बड़ा प्लांट है चांदनी का, तो उसकी ही कटिंग काट काट के मैं लगाती रहती हूँ, क्योंकि उसकी प्रूनिंग भी मुझे करनी होती है। तो ये है वो बड़ा प्लांट चांदनी का, जिसको कि मैं काटती छाटती रहती हूँ। इस पर नई ग्रोथ आई है और इसकी ही कटिंग्स मैं उगाती रहती हूँ, तो बहुत अच्छी चलती है इसकी कटिंग। ये देखो एक बड़े से गमले में लगा हुआ है ये, ये देखो आप। तो ये भी बहुत अच्छा प्लांट है चांदनी का। तो आप चांदनी जैसे मिलते जुलते चांदनी, डबल चांदनी, गंधराज, इस तरह के पौधे आप बिल्कुल ले सकते हो और गर्मियों में लगा सकते हो। तो बस इनको आप बिल्कुल देखो गमलों में ही लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि भाई क्यारी में ही लगेंगे ये। देखो गमले में भी कितने अच्छे चल रहे हैं ये। और नेक्स्ट प्लांट है दोस्तों आपका कैना Lilly के प्लांट। आपको कैना Lilly में भी बहुत सी वैरायटी, बहुत सी शेड्स मिल जाएंगी। एक इसकी वेरीगेटेड वैरायटी भी आती है जिसमें कि पत्तों का रंग अलग अलग होता है, और वो तो वैसे भी लगा हुआ भी बहुत सुंदर लगता है। तो इसमें जब फूल आएगा तब मैं आपको दिखाऊंगी, अदरवाइज आप जा रहे हो नर्सरी आसपास आपके घर के लगा हुआ है तो आप इसको लगा सकते हो। नीचे से इसके छोटे छोटे पब निकलते हैं, उनको भी आप चाहे निकाल के अपने घर में लगा लो। और कलर आपके अपने ऊपर है कौन सा आपको मिलता है। और बहुत सारे कलर आते हैं इसमें भी। ये बिल्कुल रेड कलर है, जो बिल्कुल टमाटरी रेड वाला कलर होता है ना, वो वाला है ये। और बहुत सारी शेड आती हैं इसमें भी, तो आप इसको भी ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा लगता है। इसके तो पत्ते भी इतने सुंदर लगते हैं लगे हुए। और नेक्स्ट प्लांट है भाई जो <laughs> सबके फेवरेट है गर्मियों में, आ, कोई और कुछ लगाए ना लगाए इनको तो लगा ही लेते हैं। तो पर्सलिन और पोर्चुलाका, इनकी भी नई नई कटिंग्स मैंने लगाई थी, और कुछ दो भी मैंने जैसे जड़ें छोड़ दी थी तो वो अपने आप ही निकल निकल के आ रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हो। तो आप इनको कैसे भी लगाओ, वर्टिकल गार्डन बना रहे हो तो भी उसमें लगा दो, और इस तरह से हैंगिंग बास्केट भी आप बना बना के टांग सकते हो। तो बहुत सुंदर लगते हैं लटकते हुए ये तो। और जैसे ही सुबह दिन निकलता है थोड़ी देर बाद ये फूल खिलना शुरू हो जाते हैं। तो अभी अभी तो चलो ये नई नई कटिंग्स तैयार हुई हैं, और जो पहले से लगे हुए थे कटाई छटाई करने के बाद अब उनमें से नई नई हरी हरी पत्तियाँ निकली हैं। थोड़े दिन में बर्ड्स बन के इनमें फूल भी आने शुरू हो जाएंगे। तो इसको भी आप ज़रूर ट्राई करना, ये भी बहुत सुंदर प्लांट है। और अलग-अलग रंगों के आप देख लेना कौन-कौन सी कटिंग आपको अवेलेबल होती है, कुछ आपके पास होंगी, कुछ इधर उधर से ट्राई कर लेना। और नेक्स्ट प्लांट है भैया आपका देसी रोज़ प्लांट। तो इंग्लिश और हाइब्रिड की तो कोई गारंटी नहीं है, समर में आप चला पाओगे नहीं चला पाओगे, लेकिन जो देसी रोज़ के प्लांट होते हैं वो आप बिल्कुल अपने गार्डन में लगा सकते हो, गमलों में चला सकते हो। और मेरे भी कई गमलों में लगे हुए हैं ये और अच्छे चल रहे हैं। और हल्की फुल्की कटाई छटाई मैं इनकी करती रहती हूँ, क्योंकि अब गर्मी आने वाली है, इतनी ज़्यादा कटाई छटाई भी नहीं कर सकती। तो बस आपने यही हल्की फुल्की देख रेख रखनी है। और थोड़े से हैवी फीडर होते हैं गुलाब, तो अपना जैसे चाय वगैरह बनती है उसकी पत्ती धो के डाल दिया करो, ये तो बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है। या इसके गमले की मिट्टी की मल्चिंग कर दिया करो ताकि एकदम से सोइल ड्राई ना हो और कंपोस्ट भी बनती रहे। जो भी पत्तियां गार्डन में सूखती हैं वो इसमें डालती, डालते रहा करो, बस और भी कुछ नहीं है तो। और कभी कभार इसमें मंथ में आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर भी सोइल में मिक्स कर दिया करो, तो आपके गुलाब बहुत अच्छे चलेंगे। क्योंकि ये थोड़े से हैवी फीडर होते हैं, थोड़ी सी ये केयर ज़्यादा मांगते हैं, चाहे वो देसी हो चाहे इंग्लिश हो। और एक है भाई, नाम तो इसका रोज़ है, लेकिन ये डेजर्ट रोज़ है, baby sorry baby sun rose है, डेजर्ट रोज़ तो वो था एडेनियम। तो ये बेबी सन रोज़ है, छोटे-छोटे रोज़ जैसे लाल लाल रंग के फूल खिलते हैं इसमें, शायद इसीलिए इसका नाम बेबी सन रोज़ होगा। तो इसकी भी अगर आपको कटिंग मिलती है तो ज़रूर लगाना, बहुत सुंदर लगते हैं। भले इस पे फूल आए ना आए, तो इसको भी आप छोटे-छोटे डब्बों में, हैंगिंग बास्केट्स में या वर्टिकल गार्डन अगर आप बना रहे हैं ना, तो उसमें इसकी कटिंग लगा सकते हो और बहुत जल्दी से आपके वॉल को ये भर देंगे। तो मेरे भी बहुत सारे ये हैंगिंग बास्केट में लगे हुए हैं और बिल्कुल सर्दियों में मैंने काट छाट दिए थे, थोड़ी रफ सी हो गई थी इसकी कटिंग और सारी नई ग्रोथ आई है। और नेक्स्ट है भाई ये मॉर्निंग ग्लोरी के प्लांट, जो कि मेरे भी नए नए हैं, जो पीछे लगे हुए थे उनमें से बीज निकाल निकाल के मैंने ग्रो किए थे। अभी फूल तो नहीं आए हैं, फूल के लिए और उगाने के लिए आप पिछली वाली वीडियोस देख लेना। और इसके साथ ही मोगरा की बेल भी लगी हुई है, वो भी एक summer flowering plant है और इससे तो गार्डन में भी इतनी खुशबू हो जाती है, छोटी छोटी बर्ड्स तो बनने लगी हैं। तो इन दोनों को मैंने साथ लगा रखा है ताकि एक दूसरे का साथ सा मिलता रहे, लेकिन उन्हों-, इन्होंने तो हिबिस्कस को ही पूरा कवर कर लिया।
और नेक्स्ट प्लांट है भाई, आप सोच रहे होगा मैं जल्दी जल्दी बता रही हूँ, है ना? तो मैं बस आपके साथ ना वैरायटी शेयर कर रही हूँ कि आप गार्डन में जाके, सॉरी नर्सरी में जाके प्लांट ले आओ। ये मधुमालती की बेल है, मधुमालती भी अगर आपको मिलती है तो ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छी लगती है मधुमालती भी। और बिल्कुल अगर आप एक वॉल को ग्रीन बनाना चाहते हो तो इसको बिल्कुल लगाना, बहुत जल्दी से फैल जाती है ये और इसमें गुच्छों में फूल आते हैं। और इसी के साथ ही मैंने ये अंगूर की बेल भी लगा रखी है और इस पे अंगूर भी बनने लग गए हैं। तो कभी भी दोस्तों बेल लगाओ ना तो एक दो बेल इकट्ठी लगा दिया करो ताकि एक दूसरे के सपोर्ट से वो खूब अच्छे से आ, मतलब मिलजुल के चलती रहे, सपोर्ट से मिल जाती है एक दूसरे प्लांट की। तो अगर अलग से आप एक अकेली सी लगाते हो तो आ, बेल अकेली सी रह जाएगी और फिर गर्मियों में शायद आपकी सूख भी जाए। और दो तीन बेल अगर आप इकट्ठी लगा देते हो ना तो एक दूसरों की सपोर्ट मिलके तो वो गर्मी से बच जाती हैं, एक दूसरे को बचा भी लेती हैं। तो बताना <laughs> आज के वही प्लांट आपको कैसे लगे। तो बिल्कुल जल्दी जल्दी बोलने के लिए बहुत सॉरी। और ये बस देखो बंदर कब तक छोड़ते हैं इन चीज़ों को। तो बस भाई उम्मीद है आज आपको सारे के सारे प्लांट तो नहीं खैर मैं बता पाई, लेकिन जितने भी फूलों के बता पाई आपको अच्छे लगे होंगे। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आपके पास कौन से हैं कौन से नहीं हैं, जो से नहीं है वो लेके आना। Thank you very much, take care of you and your plants.